हेलो दोस्तों, मैं rishi anand आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों इस वीडियो में आपको data interpretation for CAT by Arun Sharma solution series है ये, और इस सीरीज़ में आपको ये जो बुक है आपको how to prepare for data interpretation for CAT जो बुक है और ये arun sharma के द्वारा लिखी गई बुक है, इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ये लेक्चर 21 है, ठीक है, और इस लेक्चर में हम लोग एक नया एक्स वाई चार्ट लेने वाले हैं और उससे जो रिलेटेड सवाल है वो आपको क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर क्वेश्चन नंबर 17 तक के हैं, ठीक है। ये 21वां लेक्चर है और इसमें आप देख पा रहे होंगे सवाल जो है ज़्यादा है 11 से लेकर 17 तक के हैं। ऐसे नॉर्मली 5 ही क्वेश्चंस होते हैं किसी डीआई में, data_interpretation में, ठीक है। तो अ, दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगी अगर आप कैट का प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन का, या फिर अगर आपका ibps bank po clerk हो गया, या फिर इंश्योरेंस सेक्टर का कोई भी एग्जामिनेशन हो गया, या फिर sbi bank po clerk का एग्जामिनेशन हो गया, तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगी, ठीक है। तो और ये बुक भी उस इस बुक से भी वो प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। ये बुक भी काफ़ी अच्छी है अगर आप इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग आ, जो डीआई है वो उसको देखा जाए कैसे क्या है, फिर उसके बाद उसका क्वेश्चन जो होगा उससे रिलेटेड उसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों डीआई आपकी स्क्रीन पर ही है। डीआई में क्या है ये कि direction for the questions 11 to 17, consider the following graph figure 4.3 and answer the questions based on it. The graph shows the trend of consumption of metals and plastic in the production of cars between 2007 and 12. ठीक है, देखिए यहाँ पर हमें एक ग्राफ दे रखा गया है जिसमें आपको मेटल का यूज़ बताया गया है और आपको प्लास्टिक का यूज़ किसी कार के मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ जो होता है वो बताया जा रहा है, ठीक है। Consumption of metal versus plastic in the given years 2007 से लेकर 2012 के बीच में, ठीक है। ये थाउजेंड ऑफ टन्स में आपका है, ठीक है, ठीक है। अब देखिए जो इससे रिलेटेड सवाल है वो देख लेते हैं हम लोग। The number of years for which the consumption of metal was less than the consumption of plastic over the given period of time, ठीक है। हमें यहाँ पे बताना है, नंबर ऑफ ईयर्स बताना है consumption of metal was less than consumption of plastic, ठीक है। हमें वो सारे ईयर्स बताने हैं जिसमें कंजम्पशन ऑफ मेटल जो है ना वो लेस हुआ है किससे, प्लास्टिक से। मतलब मेटल जो है वो कम कंजम्पशन हुआ है किससे, प्लास्टिक से। तो ईयर देख लेते कौन सा है। तो देखिए ईयर में अगर हम देखते हैं तो मेटल का कौन सा आपको ये वाला मेटल है, ठीक है। तो मेटल आपको एक तो यहाँ पे हमें कम दिख रहा है, एक तो आपको प्लास्टिक से कम मुझे यहाँ पे दिख रहा है और एक यहाँ पे कम दिख रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये इसी के बराबर में आता है आपका मेटल के ही प्ला, प्लास्टिक के ही कंजम्पशन में आपका ये मेटल वाला आता। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो ये दो जगह जो है ना आपको मेटल का कंजम्पशन क्या आपको कम है एज़ कंपेयर टू प्लास्टिक। तो दो जगह पे आपको दो साल हमें मिल जाता है कि मेटल का कंजम्पशन जो है प्लास्टिक से कम है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से आपका करेक्ट। क्लियर है, समझ गए इस सवाल को? ठीक है, चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि the total consumption of plastic for car manufacturing divided by the total consumption of metal for the car manufacturing over the period of the give over the period will give a ratio closest to. ठीक है, देखिए यहाँ पर हमें टोटल कंजम्पशन ऑफ प्लास्टिक बताना है, ठीक है, रेशियो बताना है किसका किसका, total consumption of plastic to the total consumption of metal over the period of time, जो यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम दे रखा गया उसका बताना, और रेशियो जो होगा वो आपका क्या होगा, क्लोजेस्ट में होगा। ठीक है, तो ऊपर में क्या हो जाएगा आपका प्लास्टिक कंजम्पशन हो जाएगा, ठीक है, और नीचे में क्या हो जाएगा आपका मेटल का हो जाएगा। इसी में आपको रेशियो बताना, क्लियर है। अब देखिए अगर प्लास्टिक का अगर देखोगे ध्यान से तो प्लास्टिक का कौन सा आपको ये स्क्वायर वाला है, तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे देखते हैं तो ये हो जाएगा बीस और ये बीस, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ तो फोर्टी, ठीक है। और उसके बाद ये आपका पच्चीस और पच्चीस दैट इज कितना हो जाएगा आपका पचास, और लास्ट में आपका चला जाता है कहाँ पे आपको प्लास्टिक का तीस, ठीक है। अब नीचे देख लेते हैं, नीचे अगर आते हैं हम लोग तो ये बीस है और ये दस है तो हो जाएगा तीस, मैंने डायरेक्ट लिख दिया थर्टी, ठीक है। अब यहाँ से ये पच्चीस है और ये तीस है तो ये हो जाएगा आपका कितना पचपन हो जाएगा, क्लियर है। और यहाँ से अगर हम देखते हैं तो ये बीस है और ये दस तीस हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका पाँच हो गया, ठीक है, पाँच तीन आठ चार बारह, बारह दो कितना हो जाएगा आपका चौदह, तो ये हो जाएगा आपका वन फोर्टी फाइव हो गया आपका ऊपर में, ठीक है। नीचे हो जाएगा आपका पाँच तीन आठ नौ दस ग्यारह, एक सौ पंद्रह हो गया, ठीक है। यहाँ से अगर हम इसको काटते हैं तो पाँच दूना दस, पाँच नौ पैंतालीस, और ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब हमसे देखो यहाँ पे क्या बोला, क्लोजेस्ट रेशियो बताना है, तो क्लोजेस्ट रेशियो बताना तो एक काम करते हैं इसको थर्टी कर देते हैं, ठीक है, और इसको कर देते हैं ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा आपका पाँच छः तीस हो जाएगा, पाँच पचास पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सिक्स अपॉन में फाइव, तो क्लोजेस्ट रेशियो कौन सा हो जाएगा आपका सिक्स इज टू फाइव, ठीक है। क्लियर है, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। अगला सवाल ये कि which item and for which year shows the highest percentage change in consumption over the previous year. देखिए इसमें बोला गया है कौन सा आइटम है जो कि पिछले वाले से, ठीक है, उसका कंजम्पशन क्या होना चाहिए आपको, परसेंटेज चेंज होना चाहिए, वो कंजम्पशन का क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए पिछले साल से, ठीक है। तो एक एक करके देख लेते हैं, यहाँ पे मेटल एक एक करके ऑप्शन देख लेते हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मेटल देख, ये देख लेते हैं मेटल 2010, तो मेटल 2010 में आ जाता है तो मेटल कौन सा आपको ये वाला पार्ट है, ये कितना आपको तीस है और ये कितना आपको पच्चीस है, तो ये कितना हो जाएगा पाँच का डिफरेंस है और नीचे में हो जाएगा आपका पच्चीस और परसेंट में निकालना तो ये हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, अब बी ऑप्शन देख लेते हैं। तो बी ऑप्शन में क्या है, प्लास्टिक टू थाउजेंड टेन, प्लास्टिक में देखना आपको टू थाउजेंड टेन में देखना, तो टू थाउजेंड टेन में कितना आपको पच्चीस है और बीस है, तो ये हो जाएगा पाँच ज़्यादा है किसमें, बीस में। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा। क्लियर है। अब बी वाला देख लेते हैं, तो बी ए, सी वाला, सॉरी सी वाला देख लेते हैं, मेटल टू थाउजेंड नाइन, टू थाउजेंड नाइन में देखोगे तो मेटल में अगर देखोगे तो मेटल में कितना आपको ये यहाँ पर है टेन था, टेन से सीधा चला गया कहाँ पे आपको पच्चीस, तो कितने से इंक्रीज हुआ आपको पंद्रह से, कितने में टेन से, इंटू क्या कर लेंगे हम लोग हंड्रेड कर लेंगे। ठीक है, ये आ जाएगा आपका कितना डेढ़ सौ परसेंट। ठीक है, डी में अगर देखते हैं तो डी में अगर देखोगे तो डी में कौन सा आपका प्लास्टिक टू थाउजेंड ट्वेल्व, तो प्लास्टिक है ये वाला, ठीक है टू थाउजेंड ट्वेल्व में, तो ये कितना आपको पच्चीस से कितना हो रहा है आपको तीस हो रहा है, तो ये पाँच और बटे में कितना जो पच्चीस इंटू हो जाएगा हंड्रेड और ये हो जाएगा आपका पच्चीस परसेंट। तो अगर देखा जाए तो सी ऑप्शन के आपको सबसे ज़्यादा डेढ़ सौ परसेंट है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी क्या हो जाएगा यहाँ से सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है, समझ गए सवाल को। चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि for the two data series shown how many years have shown a decrease in consumption for both the items individually. ठीक है, यहाँ पर जो डेटा हमें दे रखा गया है उसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग चेक करते हैं तो कितने साल जो है shows a decrease in consumption, consumption decrease होता है। ठीक है, तो देखिए अगर यहाँ अगर देखोगे डेटा में अगर इंक्रीज़ हो रहा है तो देखो यहाँ पर भी आपका 2007 से 2008 में अगर प्लास्टिक में अगर देखते हैं तो प्लास्टिक में भी डिक्रीज़ हो रहा है और इधर मेटल में भी डिक्रीज़ हो रहा है। ठीक है, अब उसके बाद क्या है कि प्लास्टिक वैसे सेम है, फिर उसका तो बढ़ता ही गया प्लास्टिक। ठीक है, और इसके बाद क्या आपको मेटल में क्या है कि मेटल में डाउन हुआ आपको 2008 में, फिर उसके बाद अप हुआ, फिर अप हुआ, फिर जाके वो कब डाउन हो रहा है 2011 और 12 में हो रहा है। लेकिन यहाँ पर आपका जो प्लास्टिक है ना वो क्या हो रहा है आपको ऊपर हो रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, for the two data series shown how many years have, how many years have shown a decrease in consumption for both the items individually. तो यहाँ पर आपको 2008 में यहाँ पे भी डिक्रीज हो रहा है और ये भी डिक्रीज हो रहा है, तो वन एक हो जाएगा आपका डिक्रीज में, तो ए ऑप्शन क्या हो जाना चाहिए आपका यहाँ से करेक्ट हो जाना चाहिए। ठीक है, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, चलिए अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि the ratio of highest total consumption in any single year to the lowest consumption of the two items taken together in any year was equal to. ठीक है, यहाँ पर क्या बोला गया, द रेशियो निकालना हमें highest total consumption in any single year, ठीक है, और lower total, lowest total consumption of two items taken together in any year, किसी भी साल का, ठीक है, जिसमें टोटल कंजम्पशन आपका हाईएस्ट होना चाहिए और लोअर कंजम्पशन होना चाहिए किसी भी साल में, किसी भी सिंगल साल में।
तो अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर आपको सबसे हाईएस्ट जो है आपको, एक तो आपका यहाँ पे भी पच्चीस और यहाँ पे आपको तीस है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखोगे तो मैं प्लास्टिक में आपका डिक्रीज़ हुआ है, यहाँ पच्चीस और ये बीस है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव हो जाएगा, तो हाईएस्ट नहीं है। फिर उसका डिक्रीज़ हुआ, फिर डिक्रीज़ हुआ। हाईएस्ट आपका कहाँ पे हुआ है, यहाँ पे हो रहा है टू थाउजेंड टेन में। तो टू थाउजेंड में हाईएस्ट में कितना हो जाएगा, ये थर्टी हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। ये क्या हो गया आपका हाईएस्ट वाला पार्ट हो गया, ठीक है। अब सबसे लोएस्ट वाला देखना है तो सबसे लोएस्ट वाला कौन सा हो जाएगा, तो सबसे लोएस्ट वाला ये, ये भी लोएस्ट है और ये भी लोएस्ट है, ठीक है, दोनों ही लोएस्ट है। तो यहाँ पर ये बीस है और ये दस है, कितना हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा और दस हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया ऊपर में पचपन और नीचे में क्या हो गया आपको तीस हो गया, ठीक है। अब चलिए रेशियो निकाल लेते हैं, तो इलेवन बटे में कितना हो जाएगा आपका सिक्स हो जाएगा, ठीक है। रेशियो कितना हो जाएगा इलेवन अपॉन में सिक्स, तो सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। इसमें क्या बोला गया है कि which year showed the highest percentage increase in the total consumption of two metals, ठीक है। कौन सा ऐसा साल है जो कि हाईएस्ट परसेंटेज इंक्रीज बता रहा है in the total consumption of two metals, दोनों मेटल का, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो हाईएस्ट परसेंटेज इंक्रीज बताना total consumption of two metals, ठीक है, कंजम्पशन ऑफ टू मेटल्स, ठीक है, दो मेटल का, ठीक है। तो अगर 2008 में अगर हम लोग चेक करके देखते हैं, आ, 2008 में कितना आपको, 2008 में आपको है ये आपको 25 से कितना हो गया है, 25 से 20 हो गया, और यहाँ पर आपका क्या है 20 से कितना हो गया आपको, हाँ सीधा कम हो गया, वो भी कितना हो गया 10 हो गया। लेकिन हमसे क्या पूछा गया है, हाईएस्ट पूछा गया, ठीक है। 9 में देख लेते हैं 2009 में, तो 2009 में आपको 2008 से आपको बढ़ा, ये 25 हो गया और ये वाला उतना का उतना ही रहा, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग देखते हैं 2010 में, तो 2010 में आपको ये बढ़ के 30 हो गया और ये वाला जो पार्ट है ना आपका, ये प्लास्टिक जो है वो भी 20 से कितना हो गया 25 हो गया। तो सबसे ज़्यादा बढ़ा कहाँ पे आपको, तो 2010 में बढ़ा। फिर उसके बाद कौन सा आपको 2011, तो 2011 में ये तो बराबर ही रहा आपका प्लास्टिक, लेकिन ये मेटल के आपको डाउन हो गया। तो 2010 में क्या हुआ आपका बढ़ा है, तो सी ऑप्शन होना चाहिए यहाँ से करेक्ट, ठीक है। चलिए अगला सवाल देख लिया जाए। तो दोस्तों ये इस टीआई का अंतिम सवाल है। इस सवाल में क्या बोला गया है, which year showed the highest percentage decrease in the total consumption of two metals. तो कौन सा साल जो हाईएस्ट परसेंटेज डिक्रीज हो रहा है, सबसे ज़्यादा डिक्रीज हो रहा है in the total consumption of two metals, दोनों मेटल्स का। तो देखिए यहाँ पर आपका मेटल का तो आपको आ, मेटल का तो अगर आप देखोगे तो मेटल का आपका तो लोएस्ट है ही, लेकिन आपका प्लास्टिक का क्या आपको इंक्रीज़ हो रहा है, यहाँ पर भी इंक्रीज़ ही है मेटल के कंपेरिजन में, ठीक है। यहाँ पर दोनों ही बढ़े हुए हैं, यहाँ पर भी दोनों बढ़े हुए हैं, लेकिन यहाँ पर देखोगे ना तो यहाँ पर दोनों ही जन के आपको डिक्रीज़ हो रहे हैं, ठीक है। दोनों ही क्या हो रहे हैं आपको डिक्रीज़ हो रहे हैं, मेटल भी डिक्रीज़ हो रहा है और प्लास्टिक भी डिक्रीज़ हो रहा है। तो कौन सा साल है ये? ये आपको साल है 2008, तो ये ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है और मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपको जो डी आई कराया हूँ वो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो आपका कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों thank you so much for watching my video and best luck for your future.